Hello everyone and अस्सलाम वालेकुम। Welcome back to my channel to the cooking and much more. तो आज मैं बनाने जा रही हूँ CHICKEN HALEEM, जो बहुत स्पेशल है और बहुत अच्छा बनता है। तो चलिए रेसिपी को स्टार्ट करते हैं। रेसिपी अच्छी लगे तो कर देना लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब। तो यहाँ पे एक पॉट में मैंने लिया है बासमती राइस और सेम मेजरमेंट से हम बाकी की चीज़ें लेंगे। मसूर दाल, उड़द दाल, तुअर दाल, मूंग दाल और ये है लापसी यानी गेहूँ का रवा जो मोटा मोटा होता है। आप चाहो तो हलीम का गेहूँ मिलता है वो भी ले सकते हो। और ये मैं लूँगी दो कटोरी। तो गेहूँ का जो रवा होता है यानी लापसी हमें थोड़ा ज़्यादा ऐड करना है। यहाँ पे लिया है मैंने ड्राइड बीन्स, ये ऑप्शनल है लेकिन इससे टेस्ट काफ़ी अच्छा आता है। मैं चना दाल ऐड करना भूल गई थी तो मैंने चना दाल ऐड किया है। इसे अच्छे से धो लेंगे और अब इसे अच्छे से भिगो के रख देंगे। तो आप चाहो तो चार घंटे भिगो सकते हो, दो घंटे भिगो सकते हो, लेकिन इसे अच्छे से भिगोना है। तो एक कुकर में मैं शामिल करूँगी ऑयल, साथ ही में थोड़ा सा बटर। आप चाहो तो पूरा घी में बनाएं या ऑयल में बनाएं। अब शामिल करेंगे तेज़पत्ता, इलायची, लौंग, दालचीनी, धनिया और इसे थोड़े देर के लिए पका लेंगे। आप चाहो तो इसका पाउडर बना के भी ऐड कर सकते हो। अब मैं शामिल करूँगी स्लाइस अनियन। तो दो मीडियम साइज़ के अनियन है, उसको मैंने स्लाइस किया है और अनियन को अच्छे से फ्राई कर लेंगे थोड़ा सा पिंक कलर आने तक। साथ ही में दो इलायची। देखिए अनियन का कलर थोड़ा पिंक हो गया है। अब मैं इसमें शामिल करूँगी अदरक और लहसुन। आप चाहो तो इसका पेस्ट ऐड करें, लेकिन मैंने इसे छोटा छोटा चॉप करके फिर ऐड किया है। और मैंने साथ ही में चिकन भी ऐड किया है। चिकन डालते वक्त का वीडियो शूट नहीं हुआ, तो चिकन आप बोनलेस ही ले या बोन के साथ ले, आपकी मर्ज़ी है। साथ ही में थोड़ी सी सौंफ और चिकन को अच्छे से भूनना है जब तक कि चिकन का कलर चेंज नहीं हो जाता। अब मैंने शामिल किया है हल्दी, नमक और हलीम मसाला। हलीम मसाला अगर आपके पास नहीं है तो आप गरम मसाला, धनिया पाउडर, ज़ीरा पाउडर और रेड चिली पाउडर ऐड कर सकते हो। और अब इसमें मैं ऐड करूँगी दो ग्लास पानी।
तो बेसिकली चिकन को हमने अच्छे से गलाना है। तो चिकन को मैं आधा घंटा स्लो फ्लेम पे कुकर को रख दूँगी। तो देखिए यहाँ पे चिकन अच्छे से गल चुका है। तो देखिए कुछ इस तरीके से चिकन गलना चाहिए। जैसे मैं चम्मच लगा रही हूँ, चिकन अपने आप सेपरेट हो रहा है। तो चिकन को मैंने दूसरे पॉट में निकाल लिया। सेम कुकर में मैं ऐड करूँगी भिगोई हुई दालें। साथ ही मैं ऐड करूँगी पानी एक गिलास, हरी मिर्च, हल्दी, काली मिर्च का पाउडर, धनिया पाउडर, गरम मसाला, ज़ीरा पाउडर और ये हलीम मसाला एक चम्मच। तो एक चम्मच मैंने चिकन पकाते वक्त डाला था, एक चम्मच मैंने दाल में ऐड किया है, थोड़ा सा ऑयल ऐड किया है और इसे भी छः से सात सीटी आने तक अच्छे से दाल को भी हमने गला लेना है। तो देखिए चिकन में जो गरम मसाला था यानी खड़ा मसाला और चिकन के जो बोन्स थे वो भी हमने निकाल लेने हैं। इसलिए मैंने कहा था कि आप चाहो तो बोनलेस चिकन भी ऐड कर सकते हो ताकि आपको चिकन के बोन्स निकालने में मेहनत ना करनी पड़े। अब चिकन को कर लेंगे हम अच्छे से मैश। आप चाहो तो आपके पास अगर हैंड ब्लेंडर हो तो आप वो भी यूज़ कर सकते हो। बस मेक श्योर कि बहुत अच्छे से हमने मैश करना है चिकन को। दाल भी यहाँ पे अच्छे से गल चुकी है। दाल को भी हमने अच्छे से मैश कर लेना है। और चिकन और दाल जब तक गर्म है तब तक ही मैश कर लें। देखिए दाल अच्छे से मैश हो चुकी है। अब मैंने लिया है एक कढ़ाई, उसमें मैंने शामिल किया है ऑयल, अनियन। तो एक छोटा सा अनियन मैंने स्लाइस कट कर लिया है और इसे हमने अच्छे से फ्राई करना है, यानी बेसिकली हमने इसका बिरिस्ता बनाना है थोड़ा सा डार्क ब्राउन कलर पे। तो देखिए बिरिस्ता हो चुका है, मैंने इसको सेपरेट कर दिया है। अब सेम कढ़ाई में मैंने ऐड किया है दो चम्मच हलीम मसाला। तो टोटल हमने चार चम्मच हलीम मसाला यूज़ किया है, एक चम्मच चिकन में, एक चम्मच दाल में और दो चम्मच यहाँ पे। मसाले को मैं अच्छे से भून लूँगी कुछ सेकंड के लिए। अब मैं शामिल करूँगी चिकन स्टॉक। तो मैंने पहले थोड़ा सा ही चिकन ऐड किया है, यानी सिर्फ स्टॉक ऐड किया है।
तो मैं थोड़ा थोड़ा करके ऐड करूँगी, जैसे कि थोड़ा सा चिकन, थोड़ी सी पकी हुई दाल, ताकि मिक्स करने में आसानी हो जाए। तो अब मैं ऐड कर रही हूँ दाल। और अब इसे कर लेंगे अच्छे से मिक्स। अगर आपके पास बड़ा पॉट हो तो आप दोनों एक साथ भी ऐड कर सकते हो। और चिकन में मैंने पकते वक्त थोड़ा ज़्यादा पानी ऐड किया था, जैसे कि आपने देखा था दो गिलास मैंने पानी ऐड किया था, ताकि मैं पूरा हलीम सिर्फ चिकन के स्टॉक में ही बनाऊंगी। मैं कुछ एक्स्ट्रा पानी ऐड नहीं करने वाली हूँ। अगर आपको एक्स्ट्रा पानी की ज़रूरत पड़े तो आप गर्म पानी ऐड करना, ठंडा पानी बिल्कुल भी मत ऐड करना। देखिए अब ये दाल अच्छे से मिक्स हो चुकी है। फिर मैंने थोड़ी और दाल ऐड की, इसे अच्छे से मिक्स किया। और अब जो बचा हुआ चिकन है और चिकन का स्टॉक है वो ऐड कर लूँगी। तो आपने देख सकते हैं किस तरह से मैंने चिकन को मैश किया है। बहुत अच्छे से हमने मैश करना है, बिल्कुल चिकन के थ्रेड्स दिखने चाहिए। और अब हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब मैंने इसमें शामिल किया है नमक। नमक ऐड करने के बाद एक बार और मैं अच्छे से मिलाऊंगी इसे। और अगर इस पॉइंट पे आप चाहो तो फिर से कुछ इस तरीके से इसे मैश कर सकते हो। अब हमने इसे सिर्फ चार से पाँच मिनट के लिए स्लो फ्लेम पे कुक करना है, क्योंकि ऑलरेडी दाल और चिकन अच्छे से गला हुआ है। और चार से पाँच मिनट के बाद फ्लेम को कर देंगे ऑफ़। तो देखिए यहाँ पे हमारा CHICKEN HALEEM बन के रेडी हो चुका है। गैस फ्लेम कर दिया है मैंने ऑफ़। और अब मैं इस पर स्प्रिंकल करूँगी धनिया पत्ता यानी कोरिएंडर, फ्राइड अनियन, और सर्व कीजिएगा इसे फ्राइड अनियन और नींबू के साथ, उससे इसका टेस्ट और भी अच्छा हो जाता है। I hope आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। एक्चुअली इसे Daleem कहते हैं क्योंकि ये बहुत दालों से बनता है, बट इसका नाम बिगाड़ के हलीम किया है, तो हलीम ही सही। अगर आपको अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कर दे, चैनल को सब्सक्राइब कर दे, शेयर कर दे आपके फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ। और इंशाल्लाह मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।